कुल मिलाकर के जो आज का ट्रेड था अपना, इसको एग्जीक्यूट करने से पहले हमने कैसे इसको देखा था, मतलब एक तरह से आपकी जो रीडिंग्स होती हैं, इवन मान के चलिए कि दो पार्ट्स में हम लोग अपनी रीडिंग को डिवाइड करते हैं। इस बीच में इन दो पार्ट्स में अपना एक होता है सबसे पहला हायर टाइम फ्रेम, सेकंड होता है लोअर टाइम फ्रेम। अच्छा, कोई भी हम लोग प्राइस को अगर रीड करना चाहते हैं, अब मान के चलिए जो आज का हम टॉपिक आपको चाहते हैं क्लियर करना वो है before breakout, before breakout read the price. ठीक है, सिंपल है। एक Breakout होने से पहले कैसे हम लोग प्राइस को रीड कर सकते हैं, क्यों रीड करना है? अब Breakout हो या ना हो प्राइस को तो रीड करना ही है। इवन मान के चलिए आज का जो सेशन है अपना, ये हम लोग पूरी तरह से मान के चलते हैं कि एक Breakout के ऊपर हम क्लियर करेंगे, लेकिन कोई भी ट्रेड जो हम एग्जीक्यूट करते हैं उसके पहले रीडिंग तो मस्ट होती है। रीडिंग के लिए चाहिए क्या क्या, इवन सबसे पहले तो ये समझिए जो मार्केट होती है मार्केट ही क्या है। हम जो देख रहे हैं, मान के चलिए कि कोई भी चार्ट हमने ओपन कर लिया तो उसमें क्या होता है, पर्टिकुलर कुछ कैंडल्स होती हैं अपने पास, कुछ कैंडल्स होंगे, या फिर यहाँ पर हमारे पास कुछ वॉल्यूम्स टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, कुछ है जिसको वॉल्यूम वॉल्यूम बोला जाता है, शो करती हैं कि किस कैंडल पर कितने बजे कितनी वॉल्यूम्स उठी हैं। तो ये इस तरह की कुछ एक वॉल्यूम्स होती है अपने पास। एक्चुअली मेरे लिए मार्केट यही है जो हमें हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाई, प्राइस हो वॉल्यूम हो। अगर हम एक्सिस बैंक को ट्रेड करना चाहते हो तो मेरे लिए मेरी मार्केट एक्सिस बैंक है। अब आते हैं ब्रेकआउट्स के ऊपर। देखिए Breakout में बेसिकली होता क्या है, हम लोग कंसिडर कर सकते हैं ब्रेकआउट्स को कुल मिलाकर के दो पार्ट। एक तो एक जो एनालिसिस हम लोग कर सकते हैं इसके ऊपर वो बन सकती है Breakout, एक बन सकती है बिफोर Breakout और आफ्टर Breakout का मतलब क्या है, कोई एक पॉइंट है। आप कैसे, आप लोगों ने भी जब अभी तक जो ट्रेड करते होगे तो उसमें कैसे हम लोग देखते थे प्राइस को कि एक बार तो प्राइस हमारा नीचे की दिशा में निकल जाए, फिर से जब ये पुल बैक करने के लिए अप साइड की तरफ आएगा तब हम ट्रेड मारेंगे, सिंपल है ना। और दूसरा होता है बिफोर Breakout। बिफोर Breakout में क्या होता है, expectations are very high because ये लेस रिस्क के साथ होता है और ये वो होता है रिस्की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम लोग किसी भी तरह का कोई Breakout होने से पहले मार्केट को देखने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या ये Breakout हमारा सक्सेस हो सकता है या नहीं हो सकता है। यहाँ पर मार्केट आई है, ये ये मेरा सपोर्ट का एरिया है। अब इस जगह पर प्राइस के कुछ एक्शंस बन रहे हैं, कुछ वॉल्यूम्स बन रही हैं, हमें उन वॉल्यूम्स को रीड करना होगा, है ना। और इन्हीं वॉल्यूम्स के थ्रू हमें ये पता लगाना है या प्राइस की रीडिंग के थ्रू ये पता लगाना है कि किस तरह से हम लोग कोई अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आज हमने एक्सिस बैंक को ट्रेड किया था। एक्सिस बैंक में करीब करीब तेरह वेरह हजार का कुछ का आसपास का अपना प्रॉफिट हुआ था और इसके अंदर जो एंट्री हुई थी अपनी 943 पर अपनी एंट्री थी। स्टॉप लॉस 946.75 का था और एग्जिट करीब हमने इसके अंदर 929 पर कर दी थी। मतलब ग्रुप में भी शेयर किया गया तो उसमें क्या था 929.05 पर निकलवा दी, सिर्फ और सिर्फ इसीलिए क्योंकि अब यहाँ पर मान के चलिए कि हम Breakout का वेट भी कर लेते। अभी चलेंगे चार्ट्स के ऊपर तो समझाएंगे आपको। इतना ये समझ में आया ना, ये लेस रिस्की और ये रिस्की ट्रेड।
अब दोनों में फर्क क्या है इसको देखिए। पूरा ट्रेड आज का उसी के ऊपर बेस्ड था अपना। लेस रिस्क का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर मान के चलिए कि हमारा Breakout हो गया है, इस जगह पर अपना Breakout हो गया। अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि वॉल्यूम्स के और प्राइस के कंफर्मेशंस तो ले ही लेंगे इस जगह पर, जो भी अपने वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन है धीरे धीरे करके बताएंगे हम आपको आगे की तरफ। तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के अपने कंफर्मेशन हो जाएंगे। अब हम क्या करते हैं कि Breakout के बाद में रिट्रेसमेंट पर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। ये सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं Breakout हो जाने के बाद में रिट्रेसमेंट। लेकिन यहाँ पर कुछ एक पॉइंट्स का हमें कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। हो सकता है परसेंटेज वाइज अगर हम लोग लेकर के चलें तो 0.3 या 0.2% का हमें इसके अंदर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ जाएगा। Breakout होने से पहले जब अगर हम लोग प्राइस को रीड करें, ये एक, एक तरह से अपनी प्रैक्टिस का ही पार्ट है। अब Breakout होने से पहले अगर हम लोग प्राइस को रीड करें तो वो रिस्की ट्रेड है, लेकिन यहाँ पर एक बेनिफिट ये मिल जाएगा कि हो सकता है Breakout हो जाने के बाद जो जितने पॉइंट्स हम लोगों को मिल रहे हैं ना, Breakout हो जाने के बाद एंट्री लेने पर जितने पॉइंट्स मिल रहे हैं, हो सकता है Breakout होने से पहले अगर किसी Stock के अंदर हम लोग एंट्री ले लें तो वहां पर हमें कुछ पॉइंट्स का बेनिफिट मिल जाएगा। अगर आप रिस्की ट्रेड करना चाह रहे हो तो उसके अंदर फायदा ये होगा कि दो चार पैसे आपको ज्यादा मिल जाएंगे, लेकिन रिस्की होगा। सेफ ट्रेड करना है तो उतने पॉइंट्स का कॉम्प्रोमाइज करना होगा और लेस रिस्क के साथ ज्यादा कंफर्मेशन के साथ हम लोग ट्रेड करेंगे। ये दो तरीके हो गए। इसके बाद में हम लोग सीधे इस वाले पार्ट के ऊपर चलते हैं। Breakout होने से पहले के Stock के कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं उसको समझेंगे। सबसे पहले इसको देखेंगे हम लोग डे टाइम फ्रेम पर। अब डे टाइम फ्रेम पर किस तरह से, जस्ट इमेजिन कि हमारे पास कुछ एक कैंडल्स हैं। कुल मिलाकर के हो क्या रहा है कि एक तो ये पॉइंट और दूसरा ये वाला पॉइंट, इन्होंने क्या किया है कि एक सपोर्ट एरिया बना करके रेडी कर दिया। जस्ट एग्जाम्पल के लिए इस स्ट्रक्चर को हम क्लियर कर रहे हैं। इसी की जगह पर और भी स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाता है, एक सपोर्ट एरिया मिल जाएगा। ये सपोर्ट पॉइंट ड्रॉ करने की टेक्निक्स होती हैं कई सारी, हायर टाइम फ्रेम पर लेवल्स को ड्रॉ करने की टेक्निक्स, करीब पाँच से पाँच से छह टेक्निक्स का यूज हम लोग करते हैं डे टाइम फ्रेम पर लेवल्स को रीड करने के। उससे होता क्या है कि जब हम लोग रीडिंग रीड करने से पहले जब लेवल ड्रॉ करते हैं तो लेवल ड्रॉ करना आसान हो जाता है। लेवल ड्रॉ करने क्योंकि आसान हो गया तो जल्दी से वो लेवल ड्रॉ हो जाएंगे हमारे। अभी कोई क्वेश्चन आंसर नहीं, किसी तरह का कुछ हैंड रेज वगैरह मत कीजिए। जब क्लियर कर लेंगे हम उसके बाद में जो आपको हैंड रेज करना, क्वेश्चन करना, वो सब कर लीजिएगा। इस, इस वाले एग्जाम्पल को लेकर के चलिए, अपसाइड का जो एग्जाम्पल है अपना, यहाँ पर हुआ क्या है कि प्राइस ने इस जगह पर अपना एक सपोर्ट लिया यहाँ पर, और इस जगह पर भी हुआ कि प्राइस ने अपना सपोर्ट एरिया डिफाइन किया। Breakout हम लोग मान करके चलेंगे कि अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम या तो इसके नीचे प्राइस को ट्रेड करते हैं, है ना, इस वाले लेवल के नीचे ट्रेड कर दें, या फिर Breakout हो जाने के बाद में, या फिर Breakout होने से पहले हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें, इस वाली जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें यहाँ पर। आज के ट्रेड में जो एक सबसे अच्छी चीज़ है जो हमें बेनिफिट मिल गया वो क्या था ना कि प्राइस डे टाइम फ्रेम के लेवल पर हमको हमारे बिल्कुल सपोर्ट एरिया पर मिला, क्योंकि उसने Breakout किया नहीं था। जैसे आपका ये वाला पॉइंट, यहाँ पर ये जो ब्लैक वाली कैंडल अपनी बन रही है, इस वाली कैंडल का Breakout हुआ नहीं था और प्राइस ने यहीं से पहले तो डे टाइम फ्रेम पर कुछ हमको अपने सिम्टम्स दिखाए और उसके बाद में फिर लोअर टाइम फ्रेम पर अपने सिम्टम्स दिखाए। वो सिम्टम्स कैसे हो सकते हैं? हायर टाइम फ्रेम के लेवल पर प्राइस अपने सपोर्ट के नीचे क्लोजिंग मारता है। जो हायर टाइम फ्रेम का लेवल होगा, प्राइस उस लेवल के नीचे क्लोजिंग मारेगा। वॉल्यूम्स के क्या रोल इसके अंदर होते हैं कि जो पॉजिटिव कैंडल होती है या इवन ये मान के चलिए कि ये नेगेटिव कैंडल भी बन रही है, तो नेगेटिव जो कैंडल होगी हमारी, तो एक जो सिग्निफिकेंट कैंडल कि जैसे प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है, ये वाले जो पॉइंट्स हैं इसमें जो वॉल्यूम्स है वो नीचे की दिशा में गिरते चले जा रहे हैं, वॉल्यूम्स नीचे आ रही हैं। बट ये वाला अगर ये पॉजिटिव कैंडल है तो यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, ये पॉइंट। और यहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या है, Breakout हो जाते हैं। अगर वॉल्यूम के Breakout हुए हैं तो प्राइस को क्या करना होगा, अगर ये पॉजिटिव कैंडल है तो इसके ऊपर सस्टेन करना होगा ना, और ये यहीं से ऊपर की दिशा में निकल जाए, यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए। वापस इसको अपनी इस ब्लैक वाली कैंडल के अंदर क्या करने की जरूरत है, ये क्यों इस वाले लेवल के अंदर आ रहा है? अगर यहाँ पर वॉल्यूम्स के Breakout हुए हैं हमारे तो प्राइस को यहाँ से ऊपर की तरफ जाना चाहिए ना, हायर हाइज ऑलरेडी बना रहा है, बट इतना सब कुछ कर लेने के बाद में प्राइस फिर हमारा नीचे की दिशा में क्यों आ रहा है? और फिर से हम बोल रहे हैं ये रीडिंग किसी भी स्टॉक में हम लोग कर सकते हैं इस तरह की रीडिंग्स। जस्ट ऑब्जर्व करने की एक बात होती है कि आप किस तरह से प्राइस को ऑब्जर्व कर रहे हो, है ना, कौन कौन सी टेक्निक्स हैं आपके पास। लोअर टाइम फ्रेम पर जैसे ही प्राइस हमारा इस वाली कैंडल के लो पर आया, अपने मूवमेंट यहाँ पर दिखाने शुरू कर देती है मार्केट। ये तो हाई टाइम फ्रेम को बता दिया। हाई टाइम फ्रेम पर क्या क्लियर हुआ कि एक मान के चलिए एक मदर अपनी एक इंपॉर्टेंट कैंडल अगर बन रही है तो प्राइस इसके ऊपर की तरफ निकलना चाहिए। वापस से प्राइस हमारा हमारी इस रेंज के अंदर आ गया। प्राइस हमारे मूव के अंदर आ जाने के बाद में यहाँ से इस दिशा में गिर जाने के बाद में क्या कर रहे हैं ना, अब हम लोग आ जाते हैं फिर लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। और लोअर टाइम फ्रेम पर यहाँ पर कुछ मूवमेंट्स होते हैं, जैसे कि मदर कैंडल का बन जाना सबसे सिंपल होता है, या तो मदर कैंडल फॉर्म हो जाएगी या फिर इस जगह पर आपको कुछ सपोर्ट एरिया मिल जाते हैं। सपोर्ट्स का नीचे की तरफ Breakout होना या फिर मदर कैंडल का नीचे की तरफ Breakout होना, वो भी Breakout इन द सेंस कि हायर टाइम फ्रेम के अपने लेवल के ऊपर Breakout हो। इसको यहाँ पर ले चलते सीधे। देखिए जो चीज़ वहां पर हम बता रहे थे आपको, एक तो पॉइंट्स ये, हमें जो आज के दिन आज के दिन जो Breakout चाहिए था वो इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू चाहिए था, हमें ये वाला Breakout चाहिए था, ये कैच करना था हमको। अब यहाँ से प्राइस को हमने कैसे रीड किया कि अपना ये पूरा का पूरा पॉइंट हमने मार्क कर लिया। अब इसको आप देखिए कि प्राइस को आप किस तरह से देख रहे हो, किस तरह से आप प्राइस को देख रहे हो कि एक तो ये सपोर्ट पॉइंट बन गया हमारा, फिर से जो सेकंड सपोर्ट एरिया बना वो ये वाला बना है ना, ये ग्रीन वाली कैंडल। इसके बाद में प्राइस ने क्या किया था ना, इसके नीचे आकर के क्लोजिंग कर दी थी। ये जो ब्लैक वाली कैंडल है हमारी सपोर्ट एरिया के नीचे आकर के इसने क्लोजिंग कर दी थी। बाद में फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया।
अब अगर ये लेवल देखिएगा वॉल्यूम्स के, यहाँ पर ही नीचे की तरफ गिर रही है, one two three, one two three, और यहाँ पर वॉल्यूम्स के Breakout हो गए और प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है तो इसे रिएक्ट करना पड़ेगा ना, या तो यहाँ से हाइज लगा दे। प्राइस ने क्या किया कि अप साइड की तरफ जाने के बाद में प्राइस वापस हमारी रेंज के अंदर आ गया। देखिए जैसे इस ग्रीन वाली कैंडल का हम लोग हाई मार्क कर लें यहाँ से, तो प्राइस वापस हमारी रेंज के अंदर आ गया। लोअर टाइम फ्रेम पर जब देखते हैं, इसने अपनी ओपनिंग यहाँ पर दी थी, वॉल्यूम के साथ देखिए प्राइस हमारा ओपन हुआ एंड ओपनिंग के बाद में प्राइस सीधे मेरा नीचे की तरफ गिर गया, यहाँ से फिर ये नीचे आ गया। ओके, ये इसका एक सपोर्ट पॉइंट बन गया। समझ में आया? अभी देखिए हायर टाइम फ्रेम से हमने सिर्फ अपनी इस एक लाइन को डिराइव किया है। फिर से चलते हैं हायर टाइम फ्रेम पर। ये हमारा कोई सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस क्या कर रहा है, बार बार इसी जगह से सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, वन टू, और यहाँ से अप साइड का मूव दिखा दिया, ठीक है। बट प्राइस ने अगर यहाँ पर वॉल्यूम्स का Breakout किया तो इसको ऊपर की तरफ जाना चाहिए था। प्राइस हमारा इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर आ गया। अब हम लोग पहले से जानते हैं कि हमारा जो सपोर्ट पॉइंट है वो ये वाला है, वन और टू। हमने इस जो ग्रीन वाली कैंडल है, अपनी पॉजिटिव कैंडल है, इसका हाई लो मार्क किया था एंड लो से हम लोग देख रहे हैं प्राइस ने सिंपली इस वाले लो के नीचे, ये जो अपनी ब्लैक वाली कैंडल है, यहाँ से एक हाई लगा दिया था ऊपर की तरफ। अब अगर ऊपर की तरफ जाना तो ये चला जाना, बट प्राइस अपने स्विंग हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है और यहाँ से फिर नीचे की दिशा में मूव। अब ये वाली कैंडल तो बनी नहीं थी अपनी, मतलब कि यहाँ पर जो लेवल हमको मिल सकते थे वो इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर। कल से देखिए, कल से मार्केट क्या कर रही है, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म की है ना, एक ये मदर कैंडल आई। हमने इस मदर कैंडल का लो देख लिया और यहाँ पर देख लिया कि अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो हमारी इस पॉजिटिव वाली कैंडल के ऊपर जाकर के इसे ट्रेड करना होगा। बट इसने किया क्या, एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी और इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर की तरफ आकर के ये ट्रेड कर रहा है। ओवरऑल जब आप निफ्टी को देखोगे तो आज मॉर्निंग से ही क्या कर रहा था, वो नीचे की दिशा में कहीं ना कहीं मूव करने की कोशिश कर रहा था, है ना। आपका बैंक निफ्टी वो भी नीचे की दिशा में। हाई टाइम फ्रेम पर क्लियर हुआ ना कि ये वाली कैंडल फॉर्म नहीं हुई है अभी, बट आपको फिर भी थोड़ा थोड़ा लग रहा होगा कि मूव किस तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम लोग। समझ में आ रहा है ना, कोई कंफ्यूज होने वाली इसमें वो पॉइंट है ही नहीं। चार पांच छह वॉल्यूम्स गिर रहे हैं, प्राइस नीचे, ठीक है। हुआ क्या, एक ग्रीन कैंडल, मतलब यहाँ पर जो हमारे सेलर्स थे उनको बीट करने की कोशिश कहीं ना कहीं की गई, फर्स्ट वाली कैंडल के ऊपर जाकर के प्राइस ने क्लोजिंग कर दी। अब अगर इसको ऊपर की तरफ निकलना तो फिर यहाँ से हाइज लगा दी और ये ऊपर की तरफ चला जाए, बट प्राइस वापस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर आकर के ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है यहाँ पर।
और इस जगह पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन मतलब कल में इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। समझ में आया? कुल मिलाकर के हमें जो समझ में आ रहा है इस वक्त एक डाउन मूव हम इसके अंदर कंसीडर करके चल सकते हैं। अगर प्राइस टेंथ ऑफ जनवरी का लो ब्रेक कर दे तो क्या हम ये मान सकते हैं कि एक्सपेक्टेशंस आर वेरी हाई कि इस ग्रीन वाली कैंडल का भी लो ब्रेक हो सकता है? सारी लाइंस को हम लोग कर देते हैं डिलीट। अब चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। देखिए एक ये वाली अपनी कैंडल बनी, ये रेड वाली लाइन आप देख रहे हो ना, ये कौन सी है? जो मदर कैंडल बनी, कल का लो हमने, सॉरी कल से पहले वाली कैंडल का जो लो था, यहाँ पर आपका टेंथ ऑफ जनवरी का लो, और ग्यारह जनवरी की कैंडल ने यहीं पर अपनी क्लोजिंग दे दी थी, मतलब इस जगह से सपोर्ट लिया था और ये ऊपर की तरफ चला गया। अब देखिए इस रेड वाली लाइन के ऊपर देखिए क्या हो रहा है, समझिएगा इसको, ये जो रेड वाली लाइन है इसके ऊपर देखिए क्या क्या हो रहा है। प्राइस को अगर नीचे गिरना है, आप ये मान के चलो किसी भी Stock को जब आपको ट्रेड करना है, सेल करना है या बाई करना है, तो उसके अपोजिट सोच करके चलो, अपोजिट डायरेक्शन। अगर बाई करना है तो ये सोचो कि अगर इसे सेल होना होगा तो ये किस तरह का मूव हमें दिखा सकता है। बाई, अ, सेल करना है तो ये सोचिए कि अगर उसे बाई होना होगा तो वो किस तरह के मूव्स दिखाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ये हमारी नाइन फिफ्टीन की कैंडल बनी, प्राइस ने लोज लगाए हुए थे, छोटी छोटी सी चीजें हैं देखिए, वन टू थ्री, समझ में आ रहा है? अपने हाइस को ये नीचे की तरफ गिरा रहा है कल से। अब एक काम करते हैं, हम इसको मार्क कर लेते हैं। फर्स्ट हाई कहाँ लगा था? ये वाला, सेकंड ये वाला, थर्ड ये वाला। प्राइस कल, ये कल की रीडिंग है। अब ये चार्ट बोलते हैं ना हम लोग कि चार्ट बन जाने के बाद तो रीड करना बड़ा आसान होता है, तो ये चार्ट बन चुका है, इसको रीड करो। अगर लगता है आपको कि चार्ट बन जाने के बाद प्राइस की रीडिंग बहुत आसान होती है तो करो, वो आसान काम करो। तो चार्ट बन गया है, आज का तो चार्ट बनने वाला है, लेकिन कल जो बन चुका है उससे प्राइस को रीड करो। क्या कर रहा है, हमें करना क्या है, मोटिव याद रखना। आज हम लोग जो, अ, ट्रेड करना चाहते हैं वो प्राइस को नीचे की दिशा में ब्रेक, अ, होगा या फिर नीचे की तरफ Breakout हो सकता है, इसलिए हम इसको सेल साइड की तरफ ट्रेड करना चाहते हैं कि प्राइस में Breakout हो सकता है। अब देखो प्राइस को गिरना होता है, जब किसी भी Stock को गिरना है, ये सिद्धांत है, प्राइस को गिरना है वो सपोर्ट ब्रेक करेगा, सपोर्ट ब्रेक करेगा। ऊपर की तरफ जाना है तो प्राइस अपना जितने आराम से हम ड्राइंग वगैरह बना दे रहे हैं ना, लाइव मार्केट में जब आप जाओगे तो इतना, अ, क्लियर डायरेक्शन नहीं मिलेगा। बहुत ट्रेंडिंग मार्केट होती है ना तब इस तरह का मूव दिखाई पड़ता है। बट क्या है ना, ड्राइंग से थोड़ी सी समझना आसान हो जाता है, समझ में सारी कॉन्सेप्ट बहुत आराम से क्लियर हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, मार्केट को ऊपर की तरफ जाना होगा तो इसे क्या करना है ना, कल के अपने रेजिस्टेंस ब्रेक करने होंगे ये वाले, बट मार्केट कर क्या रही है, इसको ब्रेक कर रही है नीचे की तरफ। फिर से प्राइस ऊपर की तरफ गया और इसने अपना ये जो सपोर्ट है इसको नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। क्लियर ना? अब देखिए कि कल मार्केट ने क्या किया। अगर हम लोग इन पॉइंट्स को मार्क कर रहे हैं, ये वाला जो एरिया अपना है ये हम मार्क कर रहे हैं, तो यहाँ पर प्राइस ने सीधे सीधे मूव करना स्टार्ट कर दिया। 9:15 की कैंडल बनी, 9:15 की कैंडल बन जाने के बाद में डे की फर्स्ट ग्रीन कैंडल, डे की फर्स्ट ग्रीन कैंडल देखिए यहां पर बनी। हमने क्या किया था, ये वाला पॉइंट मार्क करके दिया था कि अगर प्राइस इस वाली कैंडल के नीचे निकल जाता है, अगर प्राइस इस वाली कैंडल के नीचे निकला तो ये चला जाएगा, ये गिर जाएगा। मतलब ये लेवल ही मार्क करके दिया था कि इसके नीचे हम लोगों को शॉर्ट करना है। अब देखिए अगर हमें शॉर्ट करना है तो यहां से क्या हो रहा है, प्राइस नीचे की तरफ आया, प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है। अब देखिए सारी मार्किंग हम डिलीट कर रहे हैं। ओके, ये मूव दिखा, वॉल्यूम आ गई, ठीक है। फिर से मूव आया, वॉल्यूम तो कम हो गई। फिर से मूव आया, वॉल्यूम फिर से कम हो गई। इसका क्या मतलब है, प्राइस को तो ऊपर जाना चाहिए ना, क्योंकि सेल साइड का तो कुछ गड़बड़ दिख रहा है, क्योंकि प्राइस तो नीचे आ रही है लेकिन वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं। इसका क्या मतलब है? क्या ऐसा होता है कि वॉल्यूम्स गिर रही हैं, प्राइस नीचे आ रहा है, ये देख करके ही हम लोग सिर्फ बाई कर दें? वॉल्यूम्स गिर रही हैं मतलब सेलर कम है लेकिन फिर भी प्राइस नीचे की तरफ आया, इसको डाइवर्जन बोलते हैं ना। कॉमन जितना भी अपना ट्रेडर वो सब डाइवर्जन ही बोलेगा और कोशिश करेगा कि यहाँ से हम बाई कर लेंगे। जो स्मार्ट होगा वो सोचेगा बाई करते हैं चलो, क्योंकि वॉल्यूम्स कम है प्राइस नीचे आ रहा है, इसको ऊपर ही भागना होगा। ऐसे नहीं, वॉल्यूम्स का तो कंफर्मेशन मिला हमें, लेकिन यहाँ से फिर हम लोग प्राइस का कंफर्मेशन के लिए वेट करते हैं। और अभी भी देखिए हमें Breakout नहीं मिला है, ये Breakout होने से पहले हम प्राइस को रीड करें। Breakout होने से पहले प्राइस सिम्टम किस तरह के दिखा रहा है, वॉल्यूम्स कम कर रहा है ना। अब देखिए इसने एक यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी, देख पा रहे हैं ना, एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। अब हम लोग इस मदर कैंडल का लो और हाई मार्क कर लिया। डे टाइम फ्रेम पर याद है ना, डे टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी हम लोग ये देख करके चलें कि प्राइस हमारा वीक है। अब अगर लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमें ये पता चल जाए कि प्राइस हमारा मे बी गिरने के सिम्टम्स अब अगर दिखा देता है तो ये हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज अगर इसको बाई होना तो ये बाई हो जाए, मेरे किसी काम का नहीं है ये, फिर ये किसी काम का नहीं अपने। बट यहाँ पर वॉल्यूम्स लगातार कम हो रही हैं, एक दो तीन, यहाँ पर बायर्स आ गए, ठीक है। जो वॉल्यूम्स यहाँ पर कम हो रही थी अब आप देखोगे कि वही वॉल्यूम्स यहाँ पर इंक्रीज हो गई है ना, तो लगातार कम हो रही थी बट यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई। ओवरऑल मूव भी हम देख रहे हैं कि लो है, हाई लगा, लो है, यहाँ पर मदर कैंडल फॉर्म हो गई। कितनी सारी देखिए कंफर्मेशन हैं, आप गौर से देखोगे तो ये सारी चीजें आपको दिखाई पड़ेंगी। फिर से यहाँ पर देखिए वॉल्यूम आ गई, मतलब आपके लेवल का Breakout प्राइस वॉल्यूम के साथ ही करे तो ज्यादा कॉन्फिडेंस आपको देखने को मिलेगा, ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा।
कभी भी कभी भी देखना कि प्राइस को ऐसे रैंडमली या नेकेडली प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, यहाँ यहाँ यहाँ, और वॉल्यूम से नीचे की तरफ जाए, इसका मतलब कि तो डाइवर्जन है, हम लोग तो बाई करेंगे। ये नहीं, वॉल्यूम्स ठीक है नीचे की तरफ गिर रही है, प्राइस नीचे आ रहा है, अब हम कंफर्मेशंस लेंगे अपने प्राइस के थ्रू भी। अगर हमें कंफर्मेशंस मिल गए, रेजिस्टेंस अप साइड की तरफ ब्रेक हो रहा है और हायर टाइम फ्रेम पर भी हमने ये डिसाइड कर रखा है कि प्राइस में हमें बाई करना तो बाई करोगे, अदरवाइज आप बाई नहीं करोगे। हायर टाइम फ्रेम पर सेल हो रहा है, लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमें सेलिंग के कंफर्मेशन ही चाहिए, तभी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अब यहाँ पर जैसे ही मार्केट ने इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे मूव देखा, क्योंकि ये वाली जो कैंडल बढ़ी, इसको और आपको हम अगर बताएं सही से तो देखो थ्री मिनट के टाइम फ्रेम में आपको दिखाते हैं। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देखिए क्या मूवमेंट यहाँ पर चल रहा है। थ्री मिनट्स में देखिए यहाँ पर वॉल्यूम सबसे पहले इंक्रीज हुई, इस जगह पर सबसे पहले वॉल्यूम इंक्रीज हुई यहाँ, फिर इस जगह पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हुई, ट्रेड मार दिया यहाँ पर, इस जगह पर अपना ट्रेड लग गया। कुछ चीजें हैं वो समझ में आ गया, इतनी रिजेक्शंस, प्राइस के सपोर्ट पॉइंट्स, नीचे की तरफ टूटा, ट्रेड पड़ गया। अब देखिए पहली ही कैंडल ने हमारी सबसे पहला Breakout दिखा दिया, जैसे जो ग्रीन वाली कैंडल थी, ये वाली, आ, ये वाली कैंडल, पहली ही कैंडल ने इसका Breakout दिखा दिया और दूसरा में Breakout चाहिए था ये, अगर ये मिल गया तो मूव आ जाएगा, फिर फिर सही है। इंट्राडे में हमें एक अच्छा मूव देखने को मिल जाएगा। समझ में आया ना? ये पूरा का पूरा जो था एक ट्रेड एग्जीक्यूट होने से पहले कैसे हम, कैसे हम लोगों ने देखा, हमें Breakout चाहिए यहाँ के, लेकिन प्राइस ने जो मूवमेंट, जो सिम्टम दिखाना स्टार्ट कर दिया, यहीं से स्टार्ट कर दिया, इस वाली जगह से। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर हमने देखा कि प्राइस सपोर्ट ब्रेक करता हुआ चला आ रहा है और प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ मूव हो रहा है। इस जगह पर एक मदर कैंडल फॉर्म हो गया, उस मदर कैंडल के अंदर भी देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई। Breakout कौन सा चाहिए, ये वाला। यहाँ पर भी देखिए प्राइस ने एक जो सबसे पहली कैंडल बनी उसी ने Breakout दिखा दिया, और एक सपोर्ट के बाद में फिर देखिए प्राइस कहाँ पर गिरा, दूसरे सपोर्ट पर। जो टारगेट हमारे इसके अंदर था ना नौ सौ, नौ सौ, नौ सौ तीस का टारगेट हम लेकर के चल रहे थे कि नौ सौ तीस, क्योंकि राउंड नंबर है। एक सपोर्ट के बाद में बहुत ज़्यादा भी नहीं उसके अंदर रुकना सही है, क्योंकि काफ़ी बड़ा मूव ऑलरेडी मार्केट ने दिखा दिया। एक सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट और 930 का राउंड नंबर, ये तीसरा सपोर्ट, एग्जिट, है ना। इस तरह से अपना व्यू क्लियर हुआ, पहली चीज। दूसरा, प्राइस एक्शंस के अकॉर्डिंग हायर टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देखते हैं कि प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करे, सपोर्ट्स को, उसकी टेक्निक कितनी है, कौन कौन सी टेक्निक होती है, इन शॉर्ट अगर हम आपको बताएं, देखिए हायर टाइम फ्रेम पर रीड करने की टेक्निक। सबसे पहला आप देखो कि किसी सपोर्ट पर आकर के वॉल्यूम इंक्रीज हो जाए, प्राइस का एक सपोर्ट एरिया, मतलब सपोर्ट एरिया ये हो गया कि प्राइस उसी जगह पर गिर रहा है बार बार, यहाँ से उठ करके फिर ऊपर चला जा रहा है, फिर से नीचे की दिशा में मार्केट आ रही है और यहाँ से उठ के फिर से ऊपर चली जा रही है। हम देख रहे हैं कि Breakout और यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज हो गई, इस तरह से वॉल्यूम इंक्रीज हो गई। और इससे पहले जो वॉल्यूम है ना ये कम आ रही थी, जितनी भी थी इसके अंदर वॉल्यूम्स बड़ी कम आ रही थी। तो ऐसे करते हुए यहाँ पर वॉल्यूम के हमें Breakout देखने को मिल गया। अब क्या होगा, अगर मार्केट नीचे की तरफ जाना चाह रही है, अगर मार्केट नीचे की तरफ जाना चाहती है तो क्या करना होगा, इस तरह से दिखे और फिर ये मूव दिखाना स्टार्ट कर दे अपना। बट क्या हो अगर यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज हुई, प्राइस नीचे की तरफ आया और यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ चला गया, तो ये ऊपर की ऊपर क्या करने आ रहा है? पॉसिबिलिटीज है ना कि इस कैंडल का जो हाई है वो एक रेजिस्टेंस की तरह काम करो, जैसे ही Breakout हो यहाँ से हमें एक ट्रेड करने का मौका मिले। अपोजिट सोचना है और एक स्टेप आगे सोच करके चलना है। नॉर्मली जो भी लोग सोच रहे हैं उससे कोशिश करिए कि एक स्टेप और आगे हम लोग कैसे सोचेंगे। भाई सिंपल सी चीज़ है ना, एक सपोर्ट का Breakout जो हम लोग देख रहे हैं, जैसे ये वाला, अब यहाँ पर मार्केट ने तोड़ दिया, अपना सपोर्ट तोड़ दिया यहाँ से और वॉल्यूम भी इंक्रीज कर दी। अब तो कोई भी यहाँ पर बाई या सेल कर सकता है ना, लेकिन हम देख रहे हैं कि क्लोजिंग कर देने के बाद में वापस प्राइस अगर ऊपर की तरफ घूम गया, वापस अगर ऊपर की तरफ घूम गया तो ये बनेगा एक रेजिस्टेंस पॉइंट, और फिर यहाँ से मार्केट या तो अप साइड की तरफ या फिर इस रेजिस्टेंस के पास में जाकर के मार्केट ऊपर की तरफ। दूसरा, और इसको देखने के लिए आपको क्या करना होगा कि प्राइस ने यहां से मान के चलिए आपका कोई सपोर्ट तोड़ दिया है ना, इसके बाद में मार्केट क्या कर रही है, इस वाले लेवल के ऊपर की तरफ जाकर के ट्रेड कर रही है। ये कंडीशन आपको देखने को मिलेगी गैप अप में, गैप अप या गैप डाउन में। मार्केट ने यहां कहीं अपनी ओपनिंग दी और ऊपर की तरफ आकर के अपनी क्लोजिंग दे दी। क्लोजिंग कर देने के बाद में क्योंकि अब तो ये पॉजिटिव कैंडल है, प्राइस को यहाँ से ऊपर की तरफ निकलना होगा इस तरह से, और फिर से प्राइस हमारा इस रेंज के नीचे आ जाए, अंदर की तरफ आ जाए, तो बहुत हद तक चांस है कि ये वाली जो कैंडल बन रही है इसका Breakout हमें देखने को मिलेगा। ये वाला करना क्या है, जब ये प्राइस आपका Breakout दिखाए उसके बाद में भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, और दिखाने से पहले लोअर टाइम फ्रेम के सिम्टम्स हमें देख लेने, जैसा कि अभी हमने बताया अगर ये पॉजिटिव कैंडल हमारी फॉर्म हो रही, पॉजिटिव कैंडल बने तो यहाँ से मार्केट को ऊपर की तरफ जाना चाहिए, बट वापस से प्राइस हमारी इस कैंडल के अंदर ही आ जाए, अंदर ही आकर के ट्रेड करने लगे और सपोर्ट पर सपोर्ट ब्रेक कर दे और जो आपकी वॉल्यूम है वो भी इंक्रीज होने लग जाए। आप क्या कर सकते हो, यहाँ से ट्रेड मार सकते हो। उस दिन मार्केट का डायरेक्शन देखना थोड़ा सा कंपलसरी हो जाता है, ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि हम लोग रिस्की काम करने जा रहे हैं, रिस्की ट्रेड करने जा रहे हैं। कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपनी रीडिंग के ऊपर, आप कर ले जाओगे।
छोटी सी चीज़ है, देखिए ये तो हायर टाइम फ्रेम की बात हो गई। और इसके बाद में फिर यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा ना कि प्राइस का जो ओवरऑल एक व्यू है वो नेगेटिव मोड में हमको दिख रहा है। अब सिंपल सी चीज़ है, लोअर टाइम फ्रेम पर इतना वो सब नहीं करना होता है। लोअर टाइम फ्रेम पर हमें क्या ना कंफर्मेशन चाहिए, क्या करिए। एक 9:15 की कैंडल बनी, हो सकता है, देखिए कितने तरीके हो सकते हैं, 9:15 की कैंडल के अंदर ही कई सारी कैंडल्स आपकी फॉर्म हो जाए। इतने स्ट्रक्चर्स है ना, जितने सारे ट्रेड हमने आज तक किए, इतने एक एक स्ट्रक्चर याद है, मतलब कितनी पॉसिबिलिटीज कितनी बन सकती हैं प्राइस एक्शंस की। या तो प्राइस आपका 9:15 की रेंज के अंदर हो, जितना ये अंदर रहेगा, हमें जो हम एक्सपीरियंस हम कर सकते हैं अपना, 11 बजे तक, 10:30 या 11 बजे तक प्राइस आपका 9:15 की कैंडल के अंदर रहा, उसके बाद में अगर 9:15 के नीचे या 9:15 के ऊपर गया तो सेकेंड हाफ में एक बड़ी रैली आपको देखने को मिलती है। सेकेंड हाफ में अगर सेकेंड हाफ में भी प्राइस आपका 9:15 की रेंज के अंदर रहा और अगर इसने 1:30 या 2 बजे के बाद में आपको मूवमेंट दिखाने की कोशिश की, ट्रैप हो जाओगे। Hundred and one percent, hundred percent कहना सही नहीं है, 90% ऐसा होगा कि आपका ट्रेड वो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा, आपका स्टॉप लॉस जाएगा उसके अंदर, आप रोक नहीं सकते स्टॉप लॉस अपना, वो एक ट्रैप होता है। लोअर टाइम फ्रेम के स्ट्रक्चर्स हैं ये। इसके अंदर हम देख रहे हैं इंटरनल स्ट्रक्चर्स एक तरह के बनते हैं कि जैसे ये मान के चलिए मदर कैंडल बन गई, अब हमने इसको मार्क कर लिया, इस मदर कैंडल के अंदर भी मदर कैंडल फॉर्म होती हैं, यहाँ पर बनते हुए ये कैंडल बन गई, फिर से प्राइस नीचे की तरफ गिरा, ये एक मदर कैंडल बन गई। अब प्राइस इस स्ट्रक्चर के अंदर किस तरह का मूव दिखा रहा है, अगर प्राइस अपनी रेंज के अंदर मदर कैंडल्स तोड़ रहा है, मदर कैंडल ब्रेक कर रहा है, एक्सपेक्टेशंस हैं कि प्राइस आपका इस कैंडल को नीचे की तरफ तोड़ देगा। Breakout होने से पहले कुछ स्विंग्स होते हैं। स्विंग्स का मतलब कि प्राइस ने इस तरह से करते हुए कुछ मूव दिखाया और वापस से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया लाइन चार्ट्स के अकॉर्डिंग। फिर क्या कर रहा है, ये तो हमारे सपोर्ट पॉइंट्स हो गए, ये वाले या फिर ये वाले, बट इसके अंदर ही प्राइस अगर आपका सपोर्ट ब्रेक करने लग जाए, ये वाले, इस तरह से एक्सपेक्टेशंस रहती है कि मार्केट अपने सपोर्ट को नीचे की तरफ तोड़ देगा। ये थोड़ा समझने में प्रॉब्लम होगी आपको, अभी फिलहाल कैंडल्स से ही चलिएगा। इतना बस याद रखिएगा, मार्केट को जब नीचे की तरफ गिरना है तो वो सपोर्ट तोड़ती है, हाई की तरफ जाना है, रेजिस्टेंस ब्रेक, ऊपर की दिशा में मूव करना है तो उसको रेजिस्टेंस ब्रेक करना होता है, सिर्फ इतना। डे टाइम फ्रेम पर हमें ये देखना पड़ेगा अपनी रीडिंग के अकॉर्डिंग क्या प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है या वीक है। वीक है तो लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के हमें उसके अंदर सेलिंग के सिम्टम्स फाइंड करने हैं। हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस इज स्ट्रॉन्ग, उसके बाद में फिर लोअर टाइम फ्रेम पर we have to look for buy only.
इतना सा काम करना है। जो भी चीज़ अभी हमने बताई है या जो भी पॉइंट्स डिस्कस किए हैं, इसको लेकर के कोई भी डाउट, किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन हो, फटाक से एक एक क्वेश्चन क्लियर करिए अपना। सभी के पास एक्सेस है, कोई भी लोग अपना माइक अनम्यूट करके डिस्कस कर सकते हो।
हेलो।
आरिफ बोलिए।
अ, सर जैसे आज का जो स्ट्रक्चर था ये हायर टाइम फ्रेम पे इस इसका नाम क्या है?
नाम?
हाँ जी, या हमें इसी तरीके से अ, इसी तरीके से स्ट्रक्चर फाइंड करना है?
कोई नाम नहीं। स्ट्रक्चर्स फाइंड करने होंगे। ये इस तरह के स्ट्रक्चर का एक आपको एग्जाम्पल है, इसी तरह से मिलते जुलते आपको स्ट्रक्चर्स मिलेंगे, इसे अलग नहीं मिलेगा।
अच्छा। अच्छा, अभी हम आगे आगे चल के अभी हम पढ़ेंगे उन्हें।
हाँ, आगे अभी हमने बताया ना, करीब पाँच से छः टूल्स होंगे जो हम देंगे आपको रीड करने के लिए, जिसमें से एक ये है।
अच्छा। ठीक है सर, बाकी इसमें तो कोई डाउट नहीं है। Thank you sir.
Okay चेतन साहब बोलिए।
Hello. हेलो।
जी चेतन बोलिए।
हाँ सर, अ, हम डेली टाइम फ्रेम पे अ, हम डेली टाइम फ्रेम पे जाके जो हाइपोथेसिस बनाते हैं ना कि कल के मार्केट में हमें सेल करना है या बाय करना है, तो डेली टाइम फ्रेम पे कैसा हाइपो बना ये ये समझ में नहीं आया।
हाँ, फिर से बोलिए।
तो डेली टाइम फ्रेम पे हमें हमें हाइपो बनाते हैं ना कि हमें अभी लोअर टाइम फ्रेम पे जाके सेल करना है या फिर बाय करना है, तो वो एनालिसिस कैसे करते हैं, मतलब बाय करना है या सेल करना है कैसे समझ में आता है?
हाँ हाँ, अभी जो चीज़ हमने बताई वो क्लियर हुई?
हाँ सर, हो ना।
अभी जो अभी जो छोटी सी एक्सरसाइज अभी हमने जो करवाई है वो क्लियर हुआ? उसमें कोई डाउट है?
हाँ नहीं सर, नहीं।
उसमें नहीं है ना? इसको प्रैक्टिस करिए पहले, कम से कम बीस से तीस चार्ट के ऊपर मार्किंग करिए, प्रैक्टिस करिए, रीडिंग कीजिए।
हाँ नहीं।
रीड करने के बाद में अगर कुछ डाउट आता है तो कल की क्लास उनसे क्लियर कीजिए आप।
ओके।
हेलो।
उमेश जी बोलिए।
हेलो।
जी उमेश बोलिए।
सर नमस्ते सर।
नमस्कार नमस्कार।
सर अभी तक हमारा वीडियो स्टार्ट नहीं हो पा रहा है।
कौन सा वीडियो?
जो आपने ईमेल पे भेजा था अभी तक हमारा
उमेश जी आपके पास कॉल नहीं आया क्या?
आया था, लेकिन वो जो बता रहे एक बार बताए, फिर वो फिर वो फिर मैं उनको मैसेज कर रहा हूँ, फोन कर रहा हूँ तो लिफ्ट नहीं कर रहे हैं।
फोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं तो क्या नहीं हो रहा है?
एक्चुअली लिफ्ट भी नहीं कर रहे हैं और मैसेज का जवाब भी नहीं दे रहे।
हाँ
फोन आया था लेकिन फिर मैं उनको किया तो फिर ना मैसेज किए ना फोन किए। मैं फोन कर रहा हूँ तो उठा भी नहीं रहे हैं।
ओके, कल वीडियोस प्ले हो जाएंगे आपके।
Okay
दोपहर में एक बार याद हमें ज़रूर दिला दीजिएगा उमेश जी।
हेलो हेलो
okay sir okay
हाँ, कल वीडियोस आपके हंड्रेड परसेंट प्ले हो जाएंगे।
हेलो
okay.
अनिल जी बोलिए।
सर मैं ये पूछना चाह रहा था, जैसे आपने अभी डेली चार्ट के डेली टाइम फ्रेम पे आपने रीडिंग की है,
हम्म हम्म।
अ, ये हमें कितनी देर का चार्ट देखना चाहिए? अप्रोक्सीमेट वन मंथ या वन वीक या
हाँ, वन मंथ से पीछे नहीं जाते हैं, वन मंथ का इनफ रहता है, वन मंथ से ज़्यादा पीछे नहीं जाएंगे।
और अच्छा जी।
हम्म
और ये जो हावरली के बीच में कल मैंने आज मैंने जो वीडियो देख के प्रैक्टिस कर रहा था, उसके बीच में तो मैं दो महीने के तीन महीने का चार्ट लेके चल पड़ा था, वो उसकी वजह से मैंने पूछ रहा था।
हम्म हम्म। अच्छा है ना, मतलब डे टाइम फ्रेम पर आप ये सब मत करिए। आवरली पर जो आपने भेजे ना, जितने चार्ट्स हमको भेजे हैं आपने, वो सब सही है।
जी। Okay sir.
वो एक तरह से एक्सरसाइज होती है कि आपको ये मालूम हो कि हमें हायर टाइम फ्रेम पर मार्किंग एक्चुअली प्राइस एक्शन किस तरह का फाइंड करना है।
जी।
आवरली से समझ पा रहे हैं ना एक चीज के, जो लेवल आप ड्रॉ कर रहे हो अनिल जी, जो भी लेवल आप ड्रॉ कर रहे हो उन लेवल्स का मूव किस तरह का है कि एक ये सपोर्ट लाइन आपकी होती है और प्राइस इस सपोर्ट को कितनी तरह से जस्टिफाई कर रहा है।
जी।
इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर फाइंड करते हो ना,
जी।
यही तो हमें करना है डे टाइम फ्रेम के लेवल पर। आवरली पर हम इसलिए बताते हैं क्योंकि ज्यादा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेंगे अगर हम कंपेयर करेंगे डे टाइम फ्रेम से। अब देखिए डे टाइम फ्रेम पर हम अगर इस ग्रीन वाली कैंडल का लो मार्क कर लें तो क्या आपको कुछ स्ट्रक्चर्स मिलते जुलते दिखाई पड़ रहे हैं? एक सपोर्ट एरिया ये बन जाएगा और एक सपोर्ट एरिया आपका ये है ना,
जी।
यही तो है।
Okay sir.
इस तरह का स्ट्रक्चर अब वही हम लोग जो आवरली पर बताया, अब उसको धीरे धीरे करके हम आपको डेली पर शिफ्ट करेंगे और जितने भी टूल्स होंगे रीड करने के वो बताएंगे।
सर अभी इसमें सर अभी इसमें हमें ट्रेड का तो नहीं है कंफर्म हुआ है ना भाई क्या?
नहीं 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 नहीं, कोई ट्रेड नहीं, कोई ट्रेड नहीं।
ओके, अभी तो हमने करना नहीं है कोई ट्रेड जी।
हम्म, कोई ट्रेड नहीं जी नहीं, कोई ट्रेड नहीं।
ओके
जब ट्रेड होगा तो हम खुद बोलेंगे आपसे ट्रेड करने के लिए, अभी कोई ट्रेड नहीं।
जी।
Okay,
Hello sir.
एक लव
हेलो
जी अनवर साहब बोलिए।
सर, आपने जो वो पहले वाला सपोर्ट एरिया ड्रॉ किया वो कैसे किया?
आप खुद देखिए, यहाँ पर जो हमने एरिया ड्रॉ किया था ये इस ग्रीन वाली कैंडल का लो था, नाइन्थ जून की कैंडल का।
हाँ सर। हाँ।
प्राइस नीचे की तरफ है। पहले तो देखिए वॉल्यूम और प्राइस को भूल ही जाओ, सॉरी वॉल्यूम्स को भूल ही जाओ।
हाँ।
ये आपका सपोर्ट पॉइंट बना एक, ये भी सपोर्ट पॉइंट बन गया। ये तो हम लोग पहले से, ये पहले चार्ट बन चुका है ना, इसको तो रीड कर ही सकते हैं आसानी से क्या क्या हो चुका है। तो कैसे कैंडल्स एक दूसरे का लो देखिए ब्रेक कर रही है ना, यहाँ से भी लो ब्रेक हुआ, यहाँ से भी लो टूटा, सबसे पहले हाई यहाँ पर टूटा और वॉल्यूम्स भी आई थी अगर आपको याद हो तो,
हाँ सर।
है ना। मतलब क्या है, प्राइस कुछ ना कुछ स्ट्रांगनेस दिखाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से अगर मार्केट स्ट्रांग है तो इसको क्या करना होगा, ये वाला स्विंग ब्रेक करना पड़ेगा ऊपर की तरफ। बट मार्केट इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे ही क्यों आ गया? इसने ओपनिंग अच्छी खासी दी थी बट प्राइस वापस से नीचे की तरफ आ गया और नेक्स्ट डे फिर इसने मदर कैंडल फॉर्म कर दी। समझ में आया? सब लाइन लाइन हो गई, कुछ कंफ्यूज हो गए,
नहीं सर समझ आए।
है ना। अब देखिए ये अगर एक पॉजिटिव कैंडल है वॉल्यूम के साथ में तो प्राइस को ऊपर की तरफ जाना चाहिए, बट प्राइस क्या कर रहा है, वापस इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर आ गया और एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। हो गया अपना। ये तीन सपोर्ट पॉइंट हमारे पास निकला है, ये वाले 1 2 3। ट्रेड एग्जीक्यूट हमने किया 942.75 के ऊपर मदर कैंडल को देखते हुए। 5 मिनट पर जब आप आओगे 5 मिनट में यहाँ पर बनाना डे की सबसे पहली ग्रीन कैंडल फॉर्म हो गई। जैसे ही प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ निकला चला गया और जो अपना स्टॉप लॉस है यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस रखा था, ये वाला पॉइंट, बस।
ठीक है सर।
एक क्लब मैं कन्वर्ट कीजिए,
हेलो सर।
एक क्लब बोलिए,
सर वो जो प्रैक्टिस करके वो कहाँ भेजना है सर?
हेलो।
अभी Whatsapp पर शेयर कीजिए आप।
सर।
हम्म, Whatsapp पर शेयर कीजिए।
हेलो।
अन-, अनिल बोलिए।
सर, ये मदर कैंडल का थोड़ा सा स्ट्रक्चर बताएंगे कि ये कैसे अ, बनती है, क्या है, इसका क्राइटेरिया क्या होना चाहिए?
देखिए अपने, अ, ट्रेडिंग की फील्ड में एक चीज़ ये होती है कि प्राइस, जैसे ये अपना एक कोई पॉइंट बना, जैसे ये अपनी एक कैंडल बन गई, इसका हाई है 10 रुपए और ये है 5 रुपए का। लो मान के चलिए 5 रुपए का और हाई 10 रुपए का है। प्राइस जितनी देर तक दो प्राइस के अंदर ट्रेवल करेगा वो उतना ही पावरफुल हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे ऑर्डर्स लगे होते हैं।
जी।
इससे होता क्या है कि इसके बाद में ये फर्स्ट वाली कैंडल बन गई, हो सकता है नेक्स्ट कैंडल आपकी दो कैंडल बने, 3 4 5 6, कई बार आप देखोगे कि 4 4 5 5 कैंडल एक ही कैंडल के अंदर बन गई, मतलब उतनी ही पावरफुल वो कैंडल बन जाती है।
जी।
है ना। इसके बाद में जब ट्रेड करते करते लोगों ने इसको देखा कि ये ट्रेड हो रहा है, या दो प्राइस के अंदर एक, दो प्राइस के अंदर जब तक एक कोई ब-, ब-, कैंडल बन रही है तो उस प्राइस का जो हाई और जो लो है, कैंडल का जो हाई और लो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है।
जी।
इसके बाद में फिर जब ट्रेड करना स्टार्ट किया गया तो यहाँ पर बहुत सक्सेस रेट इसके हाई माने गए कि अच्छा मूव दिखाता है। आपने डारवास का नाम सुना होगा,
जी।
डारवास बॉक्स का नाम सुना है ना? डारवास का सिंपल सा एक फंडा था कि प्राइस को वो जो ट्रेड करते थे एक ही साइडवे जोन में होता था और यहाँ से प्राइस फिर Breakout, फिर से साइडवे जोन, फिर Breakout.
जी जी।
तो ये जो साइडवे होता था कहीं ना कहीं इसके अंदर मदर कैंडल्स, काफी सारी मदर कैंडल, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मदर कैंडल बन रही हो, लेकिन ये स्ट्रक्चर कुछ कुछ मदर कैंडल टाइप का ही था कि प्राइस एक रेंज के अंदर रुका हुआ है। होता है ना ऐसा, प्राइस दो लाइंस के बीच में रुका हुआ है और जैसे ही प्राइस अपने इस हाई को ब्रेक करता है मूव आता है और फिर जाकर के प्राइस दो पॉइंट्स के अंदर रुक जाता है, 928 पर रुक जाएगा और 925 पर, इसके बीच में रुका हुआ है।
जी।
तो 928 और 925 ये एक मदर कैंडल का शेप ले लेती है,
जी।
समझ रहे हैं? दो कैंडल के बीच में बनी हुई वो कैंडल जो कि फर्स्ट वाली कैंडल के हाई के अंदर हो और फर्स्ट वाली कैंडल के लो के अंदर हो, मतलब हाई और लो ब्रेक नहीं होना चाहिए, उसको हम लोग मदर कैंडल बोलते हैं। अभी क्लियर हुआ?
ये सर पाँच पैसे का भी इसका डिफरेंस काउंट होगा?
हाँ, ये मदर कैंडल बनेगी। फर्स्ट वाली कैंडल के बाहर आपको दिखेगा नहीं प्राइस, फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर ही रहेगा।
ओके।
ठीक है,
जो अगर ये पाँच पैसे से ऊपर या नीचे हो जाए सर तो इसको मदर कैंडल नहीं काउंट करेंगे?
<laughs> टेक्निकली नहीं,
जी।
टेक्निकली नहीं, ध्यान से सुनिएगा, टेक्निकली उसको मदर कैंडल नहीं मानते।
मतलब सर हाई और लो को टच नहीं करना चाहिए।
हम्म, क्या चीज? सॉरी।
मतलब सर हाई और लो को टच नहीं करना चाहिए उस कैंडल को।
हाँ हाँ जी जी चेतन।
Okay sir, okay.
हम्म, फिर भी आप देखिए एक स्टेप और अगर हम आगे बढ़े मदर कैंडल में, तो अभी जो हमने बोला टेक्निकली नहीं होता ऐसा कि अगर पाँच पैसे भी ऊपर निकल गई तो ये मदर कैंडल नहीं रही, टेक्निकली ये मदर कैंडल नहीं है, लेकिन हमारा जो एक्सपीरियंस है ना, ये मदर कैंडल रहती तब भी है। हम जैसे आपको बताएँ, देखिए डे टाइम फ्रेम पर आपको इसका एक एग्जांपल मिलेगा। यहाँ ये ब्लैक, ये ये रेड वाली जो कैंडल आप देख रहे हो,
जी।
ये रेड रेड वाली कैंडल मेरे लिए मदर कैंडल है, लेकिन यहाँ पर तो लो भी ब्रेक हुआ है, यहाँ पर तो हाई भी ब्रेक हुआ है,
जी।
लेकिन ये मेरे लिए मदर कैंडल है। अभी जो हमने बोला है कि टेक्निकली ये मदर कैंडल नहीं है, टेक्निकली अब ये मदर कैंडल रही नहीं, लेकिन हमारा जो अपना एक्सपीरियंस है, प्राइस अगर एक कैंडल ऊपर की तरफ जाने के बाद में नीचे की तरफ गिर जा रही है, मतलब ये मदर कैंडल है। अभी भी इसके अंदर मूव हो रहे हैं, क्योंकि प्राइस जो मूव कर रहा है फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर ही इसके अंदर जो मूव्स हैं वो चल रहे हैं,
ठीक।
तो इसलिए हम इसको मदर कैंडल मानेंगे। फिलहाल ये बहुत आगे की चीज़ें धीरे धीरे करके आपको समझ में आएगा। अभी आप इसको मदर कैंडल लेकर के मत चलना, मदर कैंडल वही जो कि फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर आपका रुक जाए, ये और ये मदर कैंडल है।
जी। Thank you sir.
Okay,
Sir जो एच सी एल टेक में बना है वो भी मदर टेक कैंडल है क्या? देखोगे एक बार।
इसको का call कर दीजिए।
HCL हाँ ये तो मदर कैंडल है ना, ये
नहीं सर, इससे पहले एक बड़ी कैंडल बनी हुई है पीछे।
ये वाली,
नहीं, इससे पहले काफी पीछे एक बड़ी कैंडल है, सारा प्राइस उसी के अंदर ही फंसा हुआ था ये।
ये
गैप डाउन नहीं सर, पीछे है, गैप डाउन खुला था और छोटा करो था।
अच्छा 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 ओके, ये वाली कैंडल, हाँ ये मदर कैंडल
हाँ, ये ओके सर।
ऊपर भागेगा, ये ऊपर जाएगा जाएगा, ये गैप फिल होना ही होना है। ये बीस रुपए का जो गैप है ना, फिल होना ही होना है, बिना फिल हुए मानेगा ही नहीं price. Hundred and one percent fill होगा ये, तेईस रुपए का price hundred and one percent fill होगा।
अच्छा सर।
इतने सारे ऑर्डर्स अभी बचे हुए हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स यहाँ पर आपके पड़े हुए हैं, फिल हो गए। चलिए ठीक है, तो क्लास आज की यहीं पर हम लोग क्लोज करते हैं। कल की टाइमिंग वगैरह हम आप लोगों को ग्रुप में शेयर कर देंगे, उसको देखिएगा। और आई होप कि जो भी चीज़ अभी हमने बताई क्लियर हुई होंगी। एक तरह से कैंडल्स को रीड करना, किस तरह से हम लोग रीड करेंगे आगे चल करके, कैसे कैसे हम लोग काम करेंगे ना, वो सारी चीज़ें छोटी सी झलक हमने दिखाई आपको। हम आपको लाइंस डालने की टेक्निक्स देंगे, वॉल्यूम्स को रीड करने की टेक्निक्स देंगे, वॉल्यूम्स को रीड करना होगा, प्राइस को रीड करना होगा।
जब तक अपना ये काम चलेगा तब तक कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करवाएंगे आपसे हम, और जैसे ये काम खत्म होगा फिर, फिर सिर्फ और सिर्फ ट्रेड एग्जीक्यूट होगा, उसके बीच में फिर और कुछ नहीं होगा। इतना सा काम करिए, कल मिलते हैं हम लोग वापस से। जितनी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा कल की मार्केट में प्रैक्टिस करो। अभी रात का टाइम है, दो तीन घंटे इसकी प्रैक्टिस करिए, पूरे दिन कल प्रैक्टिस करिए। शाम को कोई भी ज़्यादा से ज़्यादा डाउट्स लेकर के आओगे ना इस कॉन्सेप्ट के ऊपर, उतना ही आपका फ़ायदा है। ठीक, चलिए गुड नाइट सभी लोगों को, और कल मिलते हैं हम लोग।
जय हिंद सर।
जय हिंद, जय हिंद।
जी जी।